नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का योर ग्रोथ चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम टीम लीडर के बारे में बात करेंगे। टीम लीडर की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, ये होते क्या चीज़ है और क्या-क्या काम इन्हें करने पड़ते हैं कंपनी में, वो सारी जानकारी लेते हैं। लेकिन इस वीडियो को शुरू करने से पहले बस इतना चाहूँगा दोस्तों, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को अभी तक तो फटाफट से सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए। तो सबसे पहले दोस्तों ये जानते हैं कि एक टीम लीडर होता क्या है। टीम लीडर जो होता है दोस्तों, किसी भी कंपनी के मैनेजमेंट की पहली सीढ़ी होती है। आप सभी को पता है कि टीम एक कंपनी है तो उसके अंदर बहुत सारे अलग-अलग प्रोसेस होते हैं, अलग-अलग काम चल रहे होते हैं। कोई मार्केटिंग में लगा हुआ है, कोई सेलिंग में लगा हुआ है, कोई प्रोडक्शन में लगा हुआ है, कोई पैकेजिंग में लगा हुआ है। हर एक टीम का एक अलग टीम लीडर होता है जो कि उसे मैनेज करने का काम करता है। अब आप देख रहे हैं एक प्रोडक्शन की टीम की बात करें तो वहाँ पर बहुत बड़े पैमाने पर प्रोडक्शन एक कंपनी के अंदर हो रहा है। तो इस पूरे प्रोडक्शन के अंदर 20-20, 30-30 लोगों की टीम हो सकती है, 10 लोगों की टीम हो सकती है। उस टीम को लीड करने के लिए एक बंदा होता है जो कि इनको मैनेज करेगा, इनको कंट्रोल करेगा। तो क्या समझ में आता है कि मैनेजमेंट का जो सबसे पहली सीढ़ी है, सबसे निचले स्तर की जो सीढ़ी है वो टीम लीडर है, वही सबसे शुरुआती समय में लीड करता है, फिर उसके ऊपर और भी लीडर्स आते हैं। टीम लीडर जो होते हैं वो एक और लेवल ऑफ कंट्रोल यहाँ पर क्रिएट करते हैं, मतलब जो टीम्स काम कर रही है उनके ऊपर एक अच्छा सा कंट्रोल आ जाता है। साथ ही साथ एक टीम लीडर की रिस्पॉन्सिबिलिटी ये भी होती है कि वो अपनी टीम को इन्फ्लुएंस करे, मोटिवेटेड रखे, उनके साथ काम करे और उन, उनको एक लीडर की तरह ही अपने काम को पूरी तरीके से कंप्लीट करे। तो एक टीम लीडर की ये सारी जिम्मेदारी होती है कि अपनी टीम से जितना ज़्यादा हो सके, जितना अच्छा हो सके वो काम निकाले और टीम को इसमें एक बॉसी फील बन भी ना है। बॉस और लीडर में यही चीज़ फ़र्क है कि लीडर जो होता है सबको साथ में लेकर के आगे बढ़ता है। एक टीम लीडर की जो टू डू लिस्ट होती है ना, यानी कि एक लिस्ट उसके काम की, वो काफ़ी ज़्यादा बड़ी होती है। उसके पास बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं जो कि मैं अभी आपको बताने वाला हूँ। लेकिन एक टीम लीडर के काम में सारी चीज़ें आती है और एक टीम लीडर को ये सारी चीज़ें परफॉर्म करनी ही पड़ती है। आगे चल के अगर वो अपने सीवी में दिखाते हैं कि उन्होंने टीम लीड करी हुई है, इतने सालों तक इसका एक्सपीरियंस है, तो वो आपके लिए बेनिफिट का काम करता है। वो आपको एक, एक ऐसा रिस्पॉन्सिबल पर्सन दिखाता है कि जिसको काम के बारे में समझ है, जिसको कंपनीज़ के बारे में समझ है। अगर आपने जॉब करी होगी कहीं पर तो एक्सपीरियंस हुआ होगा कि टीम लीडर कई बार बहुत ज़्यादा जो होते हैं टफ होते हैं आपके लिए, बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट होते हैं आपके लिए, और कई सारे टीम लीडर जो होते हैं लाइट होते हैं, बहुत ईजीली आपसे काम कराते हैं। तो स्ट्रिक्ट टीम लीडर के लिए हम लोग सोचते हैं यार इनको कुछ काम नहीं होता है, ये तो खाली होते हैं, बट ऐसा नहीं है। आप जितना प्रोडक्शन में जितना भी आप काम कर रहे हैं उनसे ज़्यादा टीम लीडर के पास काम होते हैं और अलग-अलग काम होते हैं। उनको उन चीज़ों को मैनेज भी करना पड़ता है, प्रायर-, प्रायोरिटाइज भी करना पड़ता है कि कौन सा काम पहले किया जाए। तो उनका एक अलग ही काम होता है, ये समझ लीजिए। चलिए मैं इनके कामों की गिनती आपको बताता हूँ जिससे आपको ज़्यादा समझ में आएगा कि कौन-कौन से काम इनको करने पड़ते हैं। सबसे पहली बात, टीम लीडर की पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अगर मैनेजर ऑफिस में नहीं है तो उसको कवर करे। देखिए, पहली तो जिम्मेदारी यही जुड़ जाती है कि आपको टीम लीडर होते हुए मैनेज सब कुछ करना है, मैनेजर नहीं है ऑफिस में तब भी सब कुछ संभालना है। तो ये कुछ सिचुएशंस में होगा कि जब मैनेजर नहीं है, जब है तो वो खुद मैनेज करेंगे, लेकिन ज़्यादातर होता क्या है कि मैनेजर अपना भी लोड जो है वो टीम लीडर के ऊपर डालते हैं। उनके रहने के बावजूद भी वो जो है अपने कामों को दूसरे कामों को ज़्यादा प्रायोरिटाइज करते हैं और जितना टीम लीडर के ऊपर लोड डाला जा सकता है वो डालते हैं और टीम लीडर को ये सारा काम करना पड़ता है, तभी वो वहाँ से निकल कर बाहर आते हैं। तो इसीलिए मैंने इसे पहले नंबर पर रखा है कि जब नहीं है तब कवर करें, लेकिन जब है तब भी कवर करना पड़ता ही। दूसरा, एक एडमिन की तरह काम करना। आपको अपनी जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज समझ में आनी चाहिए, काम क्या है वो समझ में आना चाहिए। जिस प्रोजेक्ट के ऊपर या जिस प्रोडक्शन में आप जिस भी टीम को आप लीड कर रहे हैं उस टीम का पूरा काम जो भी है वो आपको आना चाहिए और फिर अपनी टीम को आप समझा सकें, उनको ब्रीफ कर सकें, उनसे उनको कैसे काम को करना है वो समझा सकें और कैसे ज़्यादा से ज़्यादा आउटपुट निकल कर आएगा वो भी आप बता सकें। ये सारा काम एक टीम लीडर का होता है। आप एक टीम लीडर हैं तो काफ़ी सारे लोगों से आपके कनेक्शन होते हैं, आपके मैनेजर से, आपके सुपरवाइज़र से, आपके ऊपर और भी लोग होते हैं, कई बार क्लाइंट्स के, तो सभी के जो ईमेल्स हैं उनको भी मैनेज आपको करना होता है। अब ये नहीं बोलूँगा सबकी आईडीज़ मैनेज करनी है, बट हाँ मेल्स आपको मैनेज करने होते हैं, किसको कब भेजना है। आपके जो ऊपर के लोग तो छोड़ ही दीजिए, जो आपकी टीम के लोग हैं उनके बिहाफ में भी आपको जो है काफ़ी बार काम करना पड़ता है, तो ईमेल से संबंधित भी काफ़ी ज़्यादा आपके ऊपर लोड होता है। साथ ही साथ आप सभी को पता है कि एक टीम लीडर जो होता है वो अपनी टीम के साथ काम करता है, तो जो भी प्रोजेक्ट चल रहा है, जो भी काम चल रहा है, उसको अच्छी तरीके से मॉनिटर करना, देखना कि क्या काम सही तरीके से हो रहा है, नहीं हो रहा है। कुछ प्रॉब्लम अगर आ रही है, आपको पता है किसी भी काम में ऐसा तो नहीं हो सकता ना कि वो आइडली एकदम सही तरीके से चलते रहे, कभी कुछ प्रॉब्लम्स आ सकते हैं, तो उस चीज़ का निवारण करना भी एक टीम लीडर का काम है, क्योंकि आपकी जो टीम होगी वो आप तक ही आएगी, वो मैनेजर के पास डायरेक्टली नहीं जाने वाला है कि फ़लानी चीज़ हो नहीं रही है, वो टीम लीडर के पास आएंगी। फिर अपने जितनी भी आपको समझ है उस चीज़ से उसको सॉल्व करना और नहीं हो पाता है तो फिर ऊपर के अधिकारियों तक पहुँचना कि नहीं ये चीज़ ज़्यादा प्रॉब्लम दे रही है, ये सारे काम भी टीम लीडर को आते हैं। साथ ही साथ अब ऐसा नहीं है टीम लीडर का काम कि आप बस बता देंगे अपनी टीम को ये चीज़ कर लीजिए। टीम लीडर का काम होता है कि अपनी टीम को कम्युनिकेट करे क्या हमारे गोल्स रहने वाले हैं, क्या टारगेट रहने वाले हैं, उस हिसाब से उन्हें इन्फ्लुएंस करें, उस हिसाब से उन्हें मोटिवेट करें। अगर कभी कुछ परेशानी आती भी है, और कई बार होता है ना कि एक ऐसा कुछ हादसा हो गया, कुछ छोटी मोटी घटना हो गई जिसकी वजह से सभी डीमोटिवेटेड हो गए, हो नहीं पाएगा या टारगेट कंप्लीट नहीं होगा इस बार सोचने लग जाते हैं, तो तब उस समय में भी टीम लीडर का काम होता है कि अपनी टीम को पॉजिटिव एनर्जी दे और काम को, आउटपुट को पूरा तरीके से निकालने की कोशिश करें। बहुत बार ये भी होता है कि हमारी टीम ने काफ़ी अच्छा काम किया और हमने एक सक्सेस हासिल करी है, हमने एक सफलता हासिल करी है कि भाई हाँ ये चीज़ करनी थी और हमने जो है पूरा टारगेट कंप्लीट किया या उससे भी ज़्यादा अच्छा किया। तो ऐसे समय पर अपनी टीम को एनकरेज करना, उस सक्सेस के लिए उन्हें बढ़ावा देना, उन्हें उन्हें प्रोत्साहित करना, ये काम भी जो है एक टीम लीडर का होता है। अगर आप अपनी टीम को कभी भी एनकरेज नहीं करेंगे, उनको अप्रिशिएट नहीं करेंगे, तो टीम टीम्स को ऐसा लगने लग जाता है कि यार ये काम हमेशा हम लोग कर लेते हैं बट कुछ मिलता नहीं है, तो वो एक बोरियत वाली उनकी जो है समय हो जाएगा उनके लिए। तो team leader ka kam है कि उन्हें किस प्रकार से मोटिवेटेड रखे और एक पॉजिटिव एनर्जी उनमें बार बार फिलअप होती रहे। साथ ही साथ दोस्तों, क्योंकि आप एक टीम को लीड कर रहे हैं तो आपकी टीम में ऐसा नहीं है कि कोई गलती नहीं होगी। हो सकता है किसी प्लेयर ने क्या किया है, किसी वर्कर ने क्या किया है कि कुछ चीज़ गलत कर दी। जैसे आप किसी प्रोडक्शन कंपनी में काम कर रहे हैं, कोई पार्ट गलत तरीके से असेंबल हो जाता है या कोई पार्ट ख़राब हो जाता है, वही वहाँ पर पूरी मशीन में आ गया है, तो इसकी क्वालिटी कंट्रोल करना भी एक team leader ka kam है। हालांकि उसके लिए अलग टीम्स होती हैं, लेकिन team leader को ये पक्का करना है कि उनकी टीम की तरफ से किसी भी प्रकार का कोई ख़राब प्रोडक्ट बाहर ना जाए। एक तो खुद की रेपुटेशन ख़राब होती है और अगर वो क्लाइंट तक पहुंचता है तो ब्रांड की भी रेपुटेशन ख़राब होती है। तो team leader ka kam है कि जितना भी ज़्यादा हो सके टारगेट हम कंप्लीट करें और जितना भी ज़्यादा हो सके क्वालिटी पे हम ज़्यादा ध्यान दें। क्वांटिटी तो बनानी ही एक फिक्स्ड क्वांटिटी है, लेकिन क्वालिटी और बेहतर और बेहतर हमेशा हो सकती है, तो इस चीज़ का भी ध्यान एक एक team leader को देना होता है। अब एक काम आप कर रहे हैं दोस्तों, हमेशा से सेम प्रोडक्ट पर, प्रोजेक्ट पर आप लगे हुए हैं, लेकिन अब कुछ उसमें चेंजेस आए हैं जो कि मैनेजर्स ने आपको बताए हैं, आपके सुपरवाइजर्स ने बताए हैं कि अब जो है ये चीज़ इस तरीके से नहीं होगी, इसमें कुछ चेंजेस आए हैं। तो उसको अपने टीम के साथ कम्युनिकेट करना, टीम को समझाना क्या-क्या चेंजेस हुए हैं, वो प्रॉपर तरीके से खुद समझना, मैनेजर से जितने भी क्वेश्चन कर सके उसके बारे में सारे लेना और फिर अपने टीम, टीम को उस बारे में हर एक प्रकार से नॉलेज देना कि जो अब बनेगा वो उसमें क्या-क्या चेंजेस, चेंजेस होने वाले हैं और कैसे करना है, ताकि फाइनल प्रोडक्ट जो निकल कर आए वो अच्छा हो और आप कहीं पर मिस ना हो। तो ये कम्युनिकेशन स्किल भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है एक team leader के लिए कि उन्हें बहुत अच्छे तरीके से ये चीज़ आती हो। अपने टीम की हेल्थ, सेफ्टी, वेलफेयर के लिए भी केयर करना एक team leader की जिम्मेदारी है। ज़रूरी नहीं है कि हर कोई हमेशा तंदुरुस्त ही होगा, कभी किसी को बुखार आ सकता है, किसी को कोई छोटी-मोटी बीमारी लग सकती है या किसी दुर्घटना में किसी के साथ कुछ पर, किसी को परेशानी आ सकती है, पैर टूट गया या हाथ में कुछ चोट लगी है, सर पे चोट लगी है। तो ऐसे समय पर अपने एम्प्लॉयज़ की हेल्प करना, उनको, उनकी केयर करना, उनके हेल्थ की पूरी जिम्मेदारी लेना, कंपनी की तरफ से मिला हुआ इंश्योरेंस उन तक पहुँचे ये कोशिश करना, ये सारी चीज़ें जो है एक team leader के काम में आती हैं। तो team leader की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो है, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, बहुत सारी मैंने यहाँ पर गिनाई और ये सारे काम team leader को साइमल्टेनियसली हर दिन करने होते हैं। तो ऐसा नहीं है कि उनका वर्क काफ़ी ज़्यादा ईजी है, बहुत ज़्यादा हेक्टिक वर्क उनका होता है, लेकिन जितना ज़्यादा वो काम करते हैं उतना ही ज़्यादा एक्सपीरियंस उनका होता जाता है और आगे बढ़ने के लिए, क्योंकि देखिए एक होता है ना कि आप प्रोडक्शन में जब तक है तो आप एक लेबरर के तौर पे या फिर आप एक वर्कर, एक एम्प्लॉय के तौर पर काम कर रहे होते हैं और सेम काम आपका हमेशा होता है। लेकिन जब आप एक team leader की पोजीशन पर पहुंचते हैं तो वहाँ पर आप काफ़ी सारी चीज़ें सीखते हैं जो कि आपके आने वाले समय में ऊपर की जो पोस्ट होती है वहाँ पर आपको हेल्प करती हैं, क्योंकि ऊपर की जो पोस्ट होती है वहाँ पर ज़्यादातर दिमाग पर प्रेशर होता है, तो वहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। तो ये है दोस्तों, तो ये है दोस्तों एक team leader की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइए वीडियो कैसा लगा है। धन्यवाद।